मंगलवार को जयपुर के श्यामनगर में श्री राजपूत करणी से, सेवा के राष्ट्रीय अध्यक्ष सुखदेव सिंह गोगामेड़ी की बदमाशों ने गोली मारकर हत्या कर दी और इस हत्याकांड मामले में आज राजस्थान बंद किया है। वहीं सीकर जिला मुख्यालय स्थित रामलीला मैदान में राजपूत समाज सहित सर्व समाज के लोग बड़ी संख्या में एकत्रित हुए हैं और इसी दौरान प्रदर्शनकारियों ने गोगामेड़ी की हत्याकांड को लेकर आक्रोश जताया है। साथ ही पुलिस प्रशासन ने हत्यारों को जल्द से जल्द गिरफ्तार करने और आरोपियों को कड़ी से कड़ी सजा देने की भी मांग की है। इधर आक्रोशित लोगों ने इस संबंध में पुलिस पर भी आरोप लगाते हुए कहा कि पुलिस की लापरवाही की वजह से sukhdev singh gogamedi की हत्या हुई है। आरोपियों की गिरफ्तारी के लिए मांग की जा रही है। sukhdev singh gogamedi की कल हत्या कर दी गई। आपको बता दें कि आज राजस्थान बंद करने का भी आह्वान कर दिया गया है और इसी के साथ आज रामलीला मैदान में भी कई सर्व समाज के लोग और युवा एकत्रित हुए हैं। वहीं पुलिस प्रशासन भी जाब्ते पर है। वहीं आरोपियों की गिरफ्तारी की मांग की जा रही है। आपको बता दें कि कल sukhdev singh gogamedi की घर में घुसकर अज्ञात हत्या अज्ञात लोगों ने हत्या कर दी। वे आरोपियों की गिरफ्तारी को लेकर मांग की जा रही है कि उन्हें कड़ी से कड़ी सजा दी जाए और इसी के लिए आज रामलीला मैदान में भी जो सर्व समाज के लोग हैं वो एकत्रित हुए हैं। इसी के साथ आज राजस्थान बंद का भी आह्वान किया गया है। पुलिस प्रशासन भी जाब्ते पर है। आरोपियों की गिरफ्तारी और कड़ी सजा की सर्व समाज के लोग मांग कर रहे हैं। वहीं sukhdev singh gogamedi की हत्या के बाद सीकर भी बंद कर दिया गया है। इसी के साथ व्यापारी प्रतिष्ठानों ने भी आज दुकानें बंद की है। आरोपियों की गिरफ्तारी की मांग की जा रही है। पुलिस प्रशासन भी तैनात है। आरोपियों की जल्द से जल्द गिरफ्तारी हो, इसी के लिए आज रामलीला मैदान में सभी सर्व समाज के लोग और युवा एकत्रित हुए हैं।
आरोपियों की गिरफ्तारी और कड़ी सजा की मांग कर रहे हैं सर्व समाज के लोग। कल दिन दहाड़े सुखदेव सिंह की घर में हत्या कर दी गई। इसी को लेकर लोगों में काफी आक्रोश भी देखा जा रहा है, प्रदर्शन भी हो रहे हैं। आज रामलीला मैदान में भी सर्व समाज के लोग और युवा एकत्रित हुए हैं और प्रशासन से मांग कर रहे हैं लगातार कि जल्द से जल्द आरोपियों की गिरफ्तारी हो।